तो भाई आज के वोड़े हम बात करेंगे आपर PIDO speaker के बारे में जिसका model number है P1502223 speaker और हमारे पास दूसरा speaker है जो कि Erons का speaker आता है इसका model number के बारे में बात करेंगे तो यह है MB15N800 मतलब कि इसका model number ही 800 है कुल में लाकर के 800 वाड के दोनों speaker हैं जो कि AES मा और में आते हैं इस speaker का price बारे में बात करेंगे क्या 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 specific के स्था में मिल जाते हैं और हम यहाँ पर बात करेंगे कि दोनों speaker में से हम कौन सा speaker ले सकते हैं तो यार आप वीडियो को लाच तक जोड़ देखते रहेगा और चैनल में पहली बार है तो नीचे जाकर subscribe के लिए बैए एक अनकॉल में सेट के लिजिएगा क्यों को DJ स्लेट बहुत सारे वीडियो मिलते हैं हमारे चैनल में मिलते हैं वीडियो में और सारे डिटियो में कौन से अम्पलीफाय लगेगा दो टोप के लिए चार टोप के सबी जनकारी देखने के लिए इस वीडियो का एंड तक जरूर देखते रहेगा तो चले स्क्रीन पर चलता है और सारे डिटेल्स में आपको बताता हूं हम डिस्पले पर और हम या पर देखने वाला है Airons का स्पीकर और PRalu का स्पीकर का कॉमपर कौन सा स्पीकर जीतने वाला है यह सारा चीज़ आप देखेंगे इस वीडियो के उपर जिसमें के प्राइस भी बताने वाल हूँ एम्पलीफाय कौन सा लगेगा RMS वार्श और एरोंस का जो इस speaker है इसका model नमर के बारे में बात करेंगे MB15N800 जो कि इस speaker का आप looking wise देख सकते हैं आपको क्या के details देखने को मिलते हैं इसके उपर हम ज्यादा बात नहीं करेंगे PR2 का speaker में P150 2223 इसका model नमर है जो कि पहले only 2226 आथा था अभी 23 add कर दिया गया है जो कि यहाँ पर new model में आपको देखने को मिलता है इसका जो changes है वो यहाँ पर change कर दिया गया है पहले वाला changes तो है वो अलग आता था और इस speaker वो 1000 वर्ड AS पार में आता था और अभी 800 वर्ड AS पार में आने लगा है प्लस यहाँ पर airons का भी speaker 800 वर्ड AS पार में ही आता है हम बात करेंगे यहाँ पर इसके specification को पर तो दोनोई speaker का specification हम साथ में देखते चलेंगे तो यहाँ पर nominal impedance के बारे हम बात करेंगे तो atoms का दोनोई speaker आपको देखने को मिलता है voice coil 4 inch का दोनों में देखने को मिलता है लेकिन PRDU में आपको 3.9 inch का voice coil देखने को मिल जाता है तो आप थोड़ा सा यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा चोटा है लेकिन दोनों में सेम मान लेजें कि 4 inch का ही voice coil यूज़ किया जाता है और यहाँपर voice coil के बाद करेंगे, मदलब material के बारे में voice coil का material क्या use किया गया है तो यहाँपर थोड़ा सा difference है, airons में copper का material यूज किया गया है और यहाँपर PRDO में आपको voice coil जो material है, वो ALR यहाँपर use किया गया है तो यहाँ पर difference आपको देखने को मिलता है coil material के उपर, basket दोनों में सेम है, cast aluminum का यूज़ किया गया है और power के बारे में बात करेंगे 800W, ES power में दोनों speaker आते हैं, और sensitivity के बारे में बात करेंगे, तो इसमें थोड़ा सा difference आपको देखने को मिलता है, जैसे कि airons में आपको 96.2 dB के यहाँ पर आपको sensitivity देखने को मिलता है और PIDO में यहाँ पर 97 dB देखने को मिलता है, मतलब 0.8 dB थोड़ा सा ज्यादा है PIDO, लेकिन अब हम बात करते हैं कि कौन सा speaker ज्यादा बज़ेगा, या फिर जो भी हम सारा चीज हम वीडियो के आगे डिसकस करने वाले हैं, तो यहाँ पर frequency range के बारे हम बात करेंगे, जो कि हम frequency response भी बाल सकते हैं, तो दोने speaker का अलग-अलग frequency है, जैसे कि 35.6 से लेकर के 2000 Hz तक और PIDO यहाँ पर काम करता है, 40.6 से लेकर के 2000 Hz तक, मतलब कि यहाँ पर 5 Hz से नीचे से ही उठाने लगता है, मतलब इसमें ज़्यादा बेस आपको मिलता है थोड़ा सा, अब हम बात करेंगे नेट वेट के बारे में, speaker का नेट वेट यहाँ पर 8 kg 200 ग्राम जो कि एरोंस का speaker है, और नेट वेट यहाँ पर PIDO का 10 kg 400 ग्राम वेट का अंदजा आप लगा सकते हैं, लगबग 2 kg 200 ग्राम के आसपास ज्यादा है, यहाँ पर PIDO का speaker, क्योंकि इसमें फ्राइट मेगनेट में आपको speaker देखने को मिलता है, एरोंस का speaker आपका new magnet में आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पर light आपको देखने को मिलता है, प्राइज रेंच लगबग 9000 से लेकर के 10,000 के बीच में आपको देखने को मिलता है, पी आडियो का speaker जो है, वो भी तकरीबन 10,000 के अंडर में आपको मिल जाएगा, मार्केट में थोड़ा भूत कम जादा हो सकता है, दोनों speaker का प्राइज अप्रोक्सिमेटली मैंने आपको बताया है, प्राइज समय के हिसाब से कम जादा होते रहते हैं, अब हम बात कर लेते हैं कि दोनों में से कौन सा speaker हम ले सकते हैं, या फिर कौन सा ले, तो दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, लेकिन मैं कहूंगा कि आप एरोंस के तरफ आप एक बार ट्राइज जरूर करें, क्योंकि एरोंस के तरफ आप जाते हैं, तो इसमें प्लस प्रेंट क्या है कि नियो डिमे मैंगनेट आपको देखने को मिलता है, दोनों मोडल के हिसाब से अगर हम बात करें, प्लस जो स्पीकर का पावर जो है, वो दोनों का सेम है, प्राइस के बारें बात करेंगे, तो लगभग सेमिलर आपको प्राइस भी देखने को मिलता है, तो हम नियो डिमे मैंगनेट के तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा जो है, बेस आपको जादा मिलेगा Pardo के हिसाब से, क्योंकि इसमें आपको 35 हर्ट से स्टर्टिंग 2000 हर्स तक करता है, और यहाँ पर Pardo का जो जो स्पीकर है 40 हर्ट से लेकर के 2000 हर्स तक यहाँ पर काम करता है, तो कहींना कहीं आपको थोड़ा सा बेस जो है एरॉंस के स्पीकर में देखेंगे मिलता है थोड़ा से जादा मतलब आपको पता भी नहीं चलेगा कि मतलब ज्यादा बेस मारा है मतलब हम कह सकते हैं कि दोनों का जो साउंड क्वाल्टी वो लगबग सिमिलर ही रहेगा लेकिन बेस थोड़ा ना कहीं ना कहीं म कि तरफ क्योंकि हम इसलिए इसको आगे कर रहें कुणकि आप कहीं न कहीं आप देखेंगे मार्केट में पी-आडि throne का जो इस पी कर आता है वो आपको कौपी मिल सकता है इसलिए यहाँ पर आपको एरॉंस के उपर सजेशन कर रहा है आप इसके उपर जा सकते हैं क्योंकि इसका कॉपी थोड़ा सा जो है आपको नहीं के बराबर मिलेगा भी मारकेट में हो सकता है या भी इसका कॉपी आया भी ना हो तो आपको ओरिजिनल प्रोड़क्ट मिलेगा तो आपको काफी अच्छा क्वाल्टी भी मिलेगा तो आप यहां पर airons के तरफ जा सकते हैं और आप PRU के भी तरफ जाते हैं तो जा सकते हैं लेकिन आप अपने dealer से ही ले मतलब जो PRU का dealer होगा उससे ही ले अगर आप local market में लेते हैं तो आपको copy मिल सकता है और price range आप देख लेना अगर कम मिलता है तो आप समझ जाना कि copy speaker है उतना अच्छा sound quality आपको नहीं मिलेगा उस speaker में जैसा आपको मिलना चाहिए तो चलिए बात करते हैं हाँ पर amplifier के बारे में जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम कौन से amplifier यूज़ करेंगे तो ज्यादा time waste ना करते हुए हम बात करेंगे एक टोप के उपर तो एक टोप के उपर हम HF के बारे में मैं आपको बता जाता हूँ आप 100W से लेकर के 120W का HF यूज़ कर सकते हैं हम से कम आपको लेना चाहिए अगर आपके पास budget काफी अच्छा है तो आप लाइक यहाँ पर 34W का amplifier यूज़ कर सकते हैं जैसे कि MT701 या फिर आप CA 12 भी यूज़ कर सकते हैं मतलब जो sound instrument का amplifier आता है वो CA 12 भी amplifier यूज़ कर सकते हैं दोनों speaker same voltage का है तो मैं दोनों का ही बता रहूँ आप समझ लीज़े PRDU लेते हैं तो PRDU के लिए भी same amplifier है रहेगा Airons कर लेते हैं तो Airons का भी same amplifier रहेगा अब हम बात करेंगे चार्ट अप के लिए चार्ट अप अगर आप चलाना चाहते हैं तो आप 5000 अप्लिफार यूज़ कर सकते हैं जो कि 2 ohms के उपर recommended हो उस type के amplifier आप ले सकते हैं जैसे की example के तोर पर हम चलते हैं यहाँ पर NX audio का MT1201 या फिर आप audio tone का MT1201 यूज़ कर सकते हैं या फिर आप NLabs के उपर भी जा सकते हैं X5 लेकिन उसमें थोड़ा सा clipping का जो है वो थोड़ा सा issue है उसका light जो है उसका meter जो है वो बढ़ा दिया गया है मतलब clipping जल्दी नही नहीं होगा तो आप ज्यादा sound करेंगे तो हो सकता है आपका speaker damage हो जाए लेकिन आप mixer से अगर 0 db के light में चलाते है तो आपका speaker damage नहीं होगा तो आप X5 भी यूज़ कर सकते हैं तो चले गाई आज के वीडियो पर से इतना है तो वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment में जो नहीं देमात्रम